आर्च की स्टोरी का नाम है ठंडी में गरीब विद्वा बवू गर्मी के दिन दीरे दीरे ठंडी का दिन आ रहा था और एक छोटे से गाउं में एक विद्वा बवू अपने बेटे के साथ रहा करती थी वहाँ बहुत ही सम्वेदन सील और मेहनती महिला थी लेकिन उसके पास अपने छोटे बेटे के लिए काफी कम धन था उसके बेटे को बहुत ही बड़ी बीमारी थी फिद्वा बवू अपने बेटे के इलाज कराने के लिए दिन रात काम करती थी और पैसे इखटे करने का प्रियास करती थी लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वे उसका सही से उपचार करा सके एक दिन गाओं के पंचायत में एक सभा बुलाई और बताया कि एक घंदाशी का फंड गाओं के गरीबों के लिए बनाया गया है काउं के सर्पंच ने बताया कि ये फंड उन लोगों को दिया जाएगा जो अपनी जीवन में बहुत ही कटनायों का सामना कर रहे हैं सभाव में उसकी कहानी सुनके सभी की आखों में आसु आ गए थे सर्पंच ने विद्वा बहु को फंड प्राम्ट करने का अधिकार दिया इसके बार विद्वा बहु ने अपने चोटे बेटे का उपचार कराने के लिए फंड का सही तरीके से उप्लोग किया उसके बेटे का उपचाय सही से होने लगा और रेस्वस्त हो गया और स्कूल जाने लगा जब विदवा बहु की कहानी गाउं के लोगों ने सुनी तो वे भी उसके साथ मिलके अन्य गरीबों की मदद करने लगे गाउं में एक आलसी रेखती था जो अपनी सहूलियत में था यकिन उसको विदवा बहु की कहानी से बहुत ही प्रेयना मिली उसने भी अपने जीवन में सकरात्मक परिवर्तन किये और गाउं के गरीबों की मदद की दीरे दीरे गाओं में बहुत ही सम्रिद्धी और सयोग का महल बन गया सबी लोग दीरे दीरे एक दूसरे की मदद करने लगे और गरीबों में भी सुधार आया इस कहाने से हमें याज सिक मिले कि अगर हम एक दूसरे की मदद करते हैं तो अगर हम एक सात हैं तो हम सब के सात मिलके आगे बढ़ सकते हैं विद्वा पुहु ने अपनी मैनत और संगर्ज के साथ गरीबों के लिए भी एक मिसाल बनी उसकी कता सुनके गाउं के अन्य लोग भी संगर्ज से निकलके सफलता कि और आगे बढ़े सायोग और सामोहिक बिष्टी कौन हमाई समाज को मजबूत बना सकता है हम सब को एक दूसरे की मदद करने की अवशक्ता होती है आप सभी के स्टोरी कैसी लगी अब अच्छी लगी तो लाइक करें कमेंट के सिस्क्राइब करें बाई चल्दी ही मिलते है एक न्यूश स्टोरी के साथ